Hello everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं जो आपका सब्जेक्ट सोशल साइंस हो जाता है, इसके राजन सीरीज के वस्तुनिष्ठ टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे, जो आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो, आप लोग क्या क्या कीजिए कि आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। क्यों? क्योंकि क्या होता है कि जब आप लास्ट तक बने रहते हैं तो हर एक चीज आपको डिटेल में पता होती है, और जब आप स्किप करके वीडियो को देखते हैं तो कुछ चीजें आपकी छूट जाती हैं, और कभी-कभी तो ऐसा होता है जो चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं वही छूट जाती हैं। और रहा सवाल इसका कि आप लोगों को नोट्स कहाँ से मिले, नोट्स आपको जो मिलते हैं उसके लिए आपको क्या पे करना रहता है, तो मैं बताना चाहती हूँ कि आप लोगों को कुछ भी पे नहीं करना रहता है। आपको फ्री पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड होते हैं और हर सब्जेक्ट के आपको free PDF notes, free classes, सभी चीजें आपको फ्री में मिल रही हैं। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप अच्छे से तैयारी कर सकें। तो चलते हैं, हम लोग स्टार्ट करते हैं वस्तुनिष्ठ टाइप क्वेश्चंस।
चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चंस। क्वेश्चन हो जाता है पहला, जजिया कर समाप्त किया था तो बाबर ने, हुमायूं ने, अकबर ने या जहांगीर ने? तो इसमें आपका आंसर जो हो जाता है वो हो जाता है अकबर ने। यानी जजिया कर किसने समाप्त किया था तो अकबर ने किया था, यानी इसका ऑप्शन राइट हो जाता है। अकबर ने 1564 ईस्वी में, कब? तो 1564 में जजिया कर समाप्त किया, लेकिन 1575 यानी 1575 में उसे फिर से लगा दिया था। और क्वेश्चन हो जाता है बाबरनामा किसकी कृति है? तो बाबर की, शाहजहां की, जहांगीर की या औरंगजेब की? तो बाबर की हो जाती है, यानी बाबरनामा किसकी कृति है तो बाबर की। और बाबरनामा बाबर की आत्मलिखित जीवनी हो जाती है और ये उन्होंने अपनी मातृभाषा चगताई तुर्की में लिखी थी। अगर भाषा की बात आ जाए तो चगताई तुर्की हो जाता है। क्वेश्चन है अकबरनामा किसकी कृति है? गुलबदन बेगम की, अबुल फजल की, अकबर की, इनमें से कोई नहीं। तो अकबरनामा किसकी कृति हो जाती है? तो अबुल फजल की हो जाती है। खानवा का युद्ध कब हुआ था? 16 मार्च 1527 ईस्वी, 21 अप्रैल 1526 ईस्वी, 29 जनवरी 1528 ईस्वी या 6 मई 1529 ईस्वी। तो आंसर इसमें हो जाता है, यानी खानवा का युद्ध कब हुआ था?
तो आपका जो खानवा का युद्ध हो जाता है वो 16 मार्च 1527 ईस्वी को, ठीक है। तो खानवा का युद्ध बाबर और मेवाड़ के राणा सांगा के मध्य लड़ा गया था। अगर क्वेश्चन ऐसे भी आ जाता है कि आ गया कि खानवा का युद्ध किनके किनके बीच में लड़ा गया था या कब लड़ा गया था, तो आपको पता है 1527 16 मार्च को। और किनके मध्य लड़ा गया था, तो बाबर और मेवाड़ के राणा सांगा के बीच में। क्वेश्चन हो जाता है आना सिक्के का प्रचलन किसने करवाया था? तो अकबर ने, शाहजहां ने, जहांगीर ने या कोई नहीं? तो शाहजहां हो जाते हैं, यानी बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। शाहजहां ने दाम और रुपए के मध्य आना नामक नए सिक्के का प्रचलन करवाया था। यानी देखिए आपका बा ऑप्शन राइट है। पानीपत का तृतीय युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो मुगलों और मराठों के बीच 1716 ईस्वी में, या मुगलों और अहमद शाह अब्दाली के बीच ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, या मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में, या शिवाजी और मुगलों के बीच ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। तो मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हो जाता है। शिवाजी की मंत्रिपरिषद में कितने सदस्य थे? तो छः, आठ, दस, बारह। तो इसमें आपका आंसर हो जाता है आठ, ठीक है, यानी बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। शिवाजी कहाँ के रहने वाले थे? तो महाराष्ट्र के, मध्य प्रदेश के, गुजरात के या सौराष्ट्र के? तो महाराष्ट्र। शिवाजी कहाँ के रहने वाले थे? तो महाराष्ट्र के रहने वाले थे। और क्वेश्चन आपका है शिवाजी के अष्ट प्रधान में प्रधान का पदनाम बताइए। तो पेशवा, आमत्य, चिटनिस या सुमंत? तो पेशवा हो जाते हैं, यानी ऑप्शन राइट हो जाता है। शिवाजी का राज्यरोहण कब हुआ था? सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में, सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में, सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में या सोलह सौ अठहत्तर ईस्वी में? तो सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी, यानी आ ऑप्शन आपका राइट है। धन विधेयक लोकसभा में पारित होने के पश्चात कहाँ जाता है? तो राज्यसभा में, राज्यपाल के पास, राष्ट्रपति के पास या प्रधानमंत्री के पास। तो आंसर आपका हो जाता है राज्यसभा के, यानी राज्यसभा में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाता है बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि थी दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह, दो हज़ार पाँच से दो हज़ार दस, दो हज़ार दस से दो हज़ार पंद्रह या दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह। तो आंसर आपका हो जाता है द ऑप्शन, यानी दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह, द ऑप्शन राइट है। बारहवीं पंचवर्षीय योजना के तहत आठ प्रतिशत विकास का लक्ष्य रखा गया। औरंगजेब के समय का प्रमुख अमीर जो व्यापारिक जहाजों का मालिक कौन था? तो शायस्त खां, दिलेर खां, मीर जुमला या बहादुर खां। तो मीर जुमला हो जाते हैं, ऑप्शन राइट हो जाता है आपका। कन्नौज अथवा बिलग्राम का युद्ध कब हुआ? 1510 ईस्वी में, 1532 ईस्वी में, 1531 ईस्वी में, 1540 ईस्वी में। तो 1540 हो जाता है। सिविल सेवा परीक्षा किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई थी? तो कॉर्नवालिस के, लॉर्ड विलियम बेंटिंक के, लॉर्ड रिपन के, लॉर्ड कर्जन के। तो कॉर्नवालिस ऑप्शन राइट है। लॉर्ड वेलेजली ने पेशवाओं के साथ कौन सी सहायक संधि की थी? पुरंदर की संधि, बेसिन की संधि, सुरजी अर्जुन गांव की संधि, देवगांव की संधि। तो बेसिन की संधि बा ऑप्शन राइट हो जाता है। बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे लॉर्ड क्लाइव, बेंसीटॉट, बैरेल्स्ट या वारेन हेस्टिंग्स। तो वारेन हेस्टिंग्स हो जाते हैं। बंगाल के अंतिम गवर्नर जनरल थे तो Lord Auckland, Lord Hastings, William Bentinck या कॉर्नवालिस। तो विलियम बेंटिंक हो जाते हैं, ऑप्शन राइट हो जाता है। अकबर का सेनापति कौन था? टोडरमल, अब्दुल समद, मान सिंह, कोई नहीं। तो अकबर का सेनापति हो जाता है मान सिंह। भारत का सबसे ऊंचा दरवाजा कौन सा है? बुलंद दरवाजा, बंबई दरवाजा, कलकत्ते का दरवाजा या दिल्ली दरवाजा? तो बुलंद दरवाजा हो जाता है। फतेहपुर सीकरी 1571 ईस्वी की स्थापना किसने की थी? बाबर ने, शेरशाह सूरी ने, अकबर ने या शाहजहां ने? तो अकबर ने। ठीक, तुज़के बाबरी किसकी कृति है? तो तुज़के बाबरी हो जाती है आपके बाबर की, अकबर की, गुलबदन बेगम या कोई नहीं। तो बाबर की हो जाती है। संघ सूची में कितने विषय सम्मिलित किए गए हैं? देखिए ऑप्शन आ में भी हंड्रेड है, ऑप्शन बा में भी हंड्रेड है, सा में सिक्सटी वन है और दा में फिफ्टी टू है। तो देखिए इसमें आ और बा तो जब एक ही जैसा है, बाकी यहाँ पे देखिए सीरीज में भी आ ऑप्शन पे टिक है तो आप टिक कर सकते हैं, लेकिन दोनों आपके सही हैं क्योंकि हंड्रेड हंड्रेड दो जगह दिया गया है। क्वेश्चन हो जाता है राज्य सूची में कितने विषय सम्मिलित किए गए हैं? तो चौसठ या इकसठ या पैंसठ या अठहत्तर। तो इसमें आपका हो जाता है इकसठ यानी सिक्सटी वन। समवर्ती सूची में कितने विषय सम्मिलित किए गए हैं? तो समवर्ती सूची में बावन या इकसठ या निन्यानवे या एक सौ बीस, तो बावन हो जाते हैं। शिक्षा को किस सूची में रखा गया है? तो संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या सभी। तो समवर्ती सूची हो जाते हैं। मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है?
तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है, राष्ट्रपति करता है या उपराष्ट्रपति करता है या प्रधानमंत्री करता है। तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है, ठीक है ना। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? अब यहाँ पे देखिए राज्यपाल की नियुक्ति के बारे में बात की गई है तो राष्ट्रपति करता है, प्रधानमंत्री करता है और राष्ट्रपति करता है, सभी तो राष्ट्रपति हो जाते हैं। यानी राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राज से राज्यपाल और राज से राष्ट्रपति, यानी राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। मतलब ट्रिक आप इस तरह से याद रख सकते हैं। संसद के निम्न सदन को कहते हैं लोकसभा, राज्यसभा, दोनों या कोई नहीं। तो लोकसभा रिजर्व बैंक भारत का केंद्रीय बैंक है, इसका मुख्यालय है मुंबई, मद्रास, दिल्ली, इलाहाबाद। तो आपका मुंबई हो जाता है। कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, यह कौन तय करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष, ग्राम प्रधान, राज्यसभा अध्यक्ष या प्रधानमंत्री। तो इसमें आपका लोकसभा अध्यक्ष यानी ऑप्शन राइट हो जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को सेशन अच्छा लग रहा होगा। अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर अभी आपने चैनल पर विजिट किया है और न्यू है आप चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने से क्या होता है, अपडेट आपके पास पहुंचती रहती है, और जब अपडेट आपके पास पहुंचती है तो आप क्लास को अटेंड कर पाते हैं और अपनी तैयारी बेहतर से बेहतरीन कर पाते हैं, ठीक है। और लाइक तो आप कर ही देते हैं, ये तो हमें कहने की ज़रूरत ही नहीं रहती है। विक्टोरिया जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो एशिया में, यूरोप में, अफ्रीका में, दक्षिणी अमेरिका में। तो अफ्रीका हो जाता है। सहारा मरुस्थल स्थित है तो अफ्रीका में, एशिया में, यूरोप में या ऑस्ट्रेलिया में? तो अफ्रीका हो जाता है, ठीक है। फिर है दक्षिणी गंगोत्री मैत्री तथा भारतीय शोध केंद्र कहाँ खोला गया? तो अंटार्कटिका महाद्वीप, अफ्रीका, यूरोप, एशिया। तो अंटार्कटिका महाद्वीप हो जाता है। पृथ्वी के कितने भाग पर जल है? एक चौथाई या तीन चौथाई या आठ चौथाई या आधा? तो तीन चौथाई हो जाता है। पृथ्वी का कितना भाग स्थल है? एक चौथाई या संपूर्ण या आधा या तीन चौथाई? तो एक चौथाई हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन है कंगारू किस महाद्वीप में पाए जाते हैं? तो अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में, उत्तरी अमेरिका में, दक्षिणी अमेरिका में। तो आपका ऑस्ट्रेलिया हो जाता है। यानी कंगारू किस देश में पाए, यानी किस महाद्वीप में पाए जाते हैं? तो ऑस्ट्रेलिया में। अंध महाद्वीप कहाँ पाए जाते हैं? तो ऑस्ट्रेलिया, यानी अंध महाद्वीप कहा जाता है, किसको कहा जाता है, ये क्वेश्चन है यहाँ पे। तो ऑस्ट्रेलिया को, अफ्रीका को, यूरोप को, एशिया को, तो अफ्रीका को कहा जाता है।
भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख है? सोलह या अठारह या बाईस या इक्कीस। तो इसमें आपका बाईस हो जाता है। भारत की संसद से व्यक्त होता है लोकसभा, राज्यसभा एवं राष्ट्रपति, लोकसभा या राज्यसभा या लोकसभा एवं राज्यसभा। तो लोकसभा, राज्यसभा एवं राष्ट्रपति। महाभियोग द्वारा किसको हटाया जा सकता है? तो राष्ट्रपति को, राज्यपाल को, मुख्यमंत्री को या सभी को। तो महाभियोग द्वारा राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा कर केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है? तो व्यापार कर, मनोरंजन कर, यात्री कर या निगम कर। तो निगम कर हो जाता है। आयात व निर्यात पर लगाए जाने वाले कर को कहते हैं। आयात निर्यात यानी भेजना और मंगाना, यही तो होता है ना। तो आय कर या उत्पाद कर या सीमा शुल्क या बिक्री कर, तो इसमें आपका सीमा शुल्क हो जाता है, यानी सा ऑप्शन आपका राइट है। मत्स्य पालन के प्रमुख क्षेत्रों में उत्तर पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका के तटीय क्षेत्र का नाम है Dogger Bank, Great Fisher Bank, Fish Fountain Bank या ग्रांट बैंक। तो द ऑप्शन यानी ग्रांट बैंक हो जाता है। इस तरह से फ्रेंड्स आपका यहाँ पे सेशन कंप्लीट हो जाता है और आपके जितने भी वस्तुनिष्ठ टाइप यानी आप जो सीरीज पढ़ रहे हैं राजन सीरीज, इसके वस्तुनिष्ठ टाइप क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग अति लघु त्रि टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे। सो आप लोग वीडियो में जब भी आपको वीडियो प्रोवाइड हो तब भी आप तब भी आप क्या करें, आप लोग पूरा वीडियो देखें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि क्या होता है जब आप पूरा वीडियो देखते हैं, क्लास पूरा अटेंड करते हैं बिना स्किप किए हुए, तो आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आती हैं। सो, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। ठीक है, थैंक यू.